हेलो नमस्कार दोस्तों, vaishnav classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। हम बात कर रहे हैं BSTC 2023 को लेके महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। इस वीडियो के अंदर कुल 50 प्रश्न रहने वाले हैं। लास्ट के अंदर आप अपना स्कोर ज़रूर बताइए कि आपने कितने प्रश्न सही किए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। तो चलिए आज का जो हमारा पहला प्रश्न है, खानवा के युद्ध के दौरान निम्न में से किसने राणा सांगा का पक्ष बदलकर बाबर का साथ दिया था? राणा सांगा का पक्ष बदलकर बाबर का साथ किसने दिया था? झाला अज्जा, सलहदी तंवर, भोपत राय या माणिक चंद? तो किसने दिया था? सलहदी तंवर ने राणा सांगा का पक्ष छोड़ के बाबर का साथ दिया था। अब ये जो खानवा का युद्ध हुआ था ये कब हुआ था? 1527 के अंदर। कब हुआ था? 1527 के अंदर खानवा का युद्ध भरतपुर के अंदर हुआ था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अजमेर का पहला चौहान शासक जिसने अपने नाम पर सिक्के जारी किए थे। अजमेर का ऐसा कौन सा चौहान शासक था पहला जिसने अपने नाम पर सिक्के जारी किए थे? अजय राज, अर्णोराज, विग्रहराज या पृथ्वीराज? तो किसने किए थे? अर्णोराज ने अपने नाम के सिक्के जारी किए थे। अगला क्वेश्चन है, किस इतिहासकार ने हल्दी घाटी के युद्ध को गोगुंदा के युद्ध का नाम दिया था? तो कौन से इतिहासकार थे? अब्दुल कादिर बदायूनी ने हल्दी घाटी के युद्ध को गोगुंदा का युद्ध कहा था। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति जो रणथंभौर के किले की घेराबंदी के समय मारा गया था। ये क्वेश्चन दो बार BSTC के अंदर पूछा जा चुका है, इस बार भी पूछा जा सकता है। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति जो रणथंभौर के किले की घेराबंदी के समय मारा गया था, उलुग खां, जलाल खां, नुसरत खान या फिर मोहम्मद खां? तो कौन था वो? नुसरत खां जो है वो अल, वो आपके रणथंभौर किले की घेराबंदी के समय मारा गया था। अगला क्वेश्चन है, गुहिल वंश में किसने कैलाशपुरी के अंदर एकलिंग जी या लकुलिश का मंदिर बनवाया था? गुहिल वंश में किसने कैलाशपुरी गांव के अंदर एकलिंग नाथ जी का मंदिर बनवाया था? राणा हमीर, रतन सिंह, बप्पा रावल या महाराणा कुंभा? तो कौन से शासक थे जिन्होंने कैलाशपुरी के अंदर एकलिंगनाथ का मंदिर बनवाया था? तो किसने बनवाया था? बप्पा रावल के द्वारा एकलिंगनाथ का मंदिर कैलाशपुरी गांव उदयपुर के अंदर बनवाया गया था। वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से राणा सांगा के समय मालवा का शासक कौन था?
निम्नांकित में से राणा सांगा के समय मालवा का शासक पूछा है तो कौन था? महमूद खिलजी प्रथम, महमूद खिलजी द्वितीय, मेदिनी राय या मुजफ्फर? तो महाराणा आपके सांगा के समय जो मालवा का शासक था वो था महमूद खिलजी सेकंड। कौन था? महमूद खिलजी सेकंड मालवा का शासक था महाराणा सांगा के समय। अगला क्वेश्चन है, 1303 में सेना नायक गोरा और बादल किसकी सेना से युद्ध करते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे? 1303 के अंदर गोरा और बादल किसकी सेना से युद्ध करते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे? फतेह खान, जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी या महमूद खिलजी? तो किसके जो किसके साथ युद्ध करते हुए गोरा और बादल वीर गति को प्राप्त हुए थे? कौन था वो? अलाउद्दीन खिलजी से, अलाउद्दीन खिलजी की जो सेना है उससे युद्ध करते हुए गोरा और बादल वीर गति को प्राप्त हुए थे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, रणथंभौर के चौहान राजवंश का संस्थापक कौन था? जो रणथंभौर का चौहान राजवंश है इसका संस्थापक किसे माना जाता है? जैत्र सिंह, वीर नारायण, हमीर या फिर गोविंद राज? जो रणथंभौर के चौहान हैं उनका संस्थापक गोविंद राज को माना जाता है। पृथ्वीराज की पृथ्वीराज जो तृतीय है उसकी मृत्यु के बाद गोविंद राज ने रणथंभौर के अंदर चौहान वंश की नींव डाली थी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, मारवाड़ का कौन सा शासक स्वतंत्रता प्रेमी था जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की? जो मारवाड़ का शासक कौन सा ऐसा शासक था जो स्वतंत्रता प्रेमी था और मुगलों की अधीनता उसने स्वीकार नहीं की थी? तो कौन था? राव चंद्रसेन ने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी। राव चंद्रसेन को महाराणा प्रताप का अग्रगामी और भूला बिसरा राजा भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस शासक को कलयुग का कर्ण कहा जाता है? कौन से शासक हैं जिनको कलयुग का कर्ण कहा जाता है? तो कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? राव लूणकर्ण को कलयुग का कर्ण कहा जाता है। किसे कहते हैं? राव लूणकर्ण को कलयुग का कर्ण कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, गिरी सुमेल का युद्ध किसके मध्य हुआ था? जो गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था, पहले तो ये बताइए गिरी सुमेल का युद्ध जो है वो हुआ कब था? कब हुआ था? पंद्रह सौ चौवालीस के अंदर। कब हुआ था? पंद्रह सौ चौवालीस के अंदर गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था। और ये युद्ध किस किस के मध्य हुआ था? राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य। किसके मध्य हुआ था? राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था। इस युद्ध के अंदर राव मालदेव के दो सेनापति जेता और कुंपा युद्ध करते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे। अगला क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, चौहान शासकों की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? चौहान शासकों की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? अजमेर, रणथंभौर, दिल्ली या अहिछत्रपुर? जो चौहानों की प्रारंभिक राजधानी है वो अहिछत्रपुर थी। कौन सी थी? अहिछत्रपुर। और अहिछत्रपुर किसका प्राचीन नाम है? नागौर जिले का प्राचीन नाम क्या है? अहिछत्रपुर। नागौर का प्राचीन नाम पूछ ले तो क्या है? अहिछत्रपुर नागौर का प्राचीन नाम था। अगले क्वेश्चन की हम बात करें, 1308 में सिवाना के दुर्ग को विजित करने के बाद अलाउद्दीन खिलजी द्वारा इसे क्या नाम दिया गया था? सबसे पहले तो सिवाना का दुर्ग कब आक्रमण हुआ सिवाना के ऊपर? अलाउद्दीन खिलजी का 1308 के अंदर। अब सिवाना को जीतने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने इसका नाम क्या रखा था? महमूदाबाद, खैराबाद, खिजराबाद या कमालाबाद? तो 1308 के अंदर जब सिवाना दुर्ग अलाउद्दीन खिलजी ने जीता था तो इसका नाम बदल के खैराबाद कर दिया। क्या कर दिया? खैराबाद नाम रख दिया। किसका? सिवाना दुर्ग का। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, किलकिला तोप का संबंध निम्न में से किस दुर्ग से है? जो किलकिला तोप है इसका संबंध किस दुर्ग से आता है? आम्बेर दुर्ग जयपुर, मेहरानगढ़ जोधपुर, जूनागढ़ बीकानेर या फिर चित्तौड़गढ़? तो जो किलकिला तोप है इसका संबंध मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर से आता है। एक हम बात करते हैं जो आपके जयबाण तोप है वो जयगढ़ दुर्ग जयपुर के अंदर स्थित है। एक तोप आती है आपके गर्भ गुंजन तोप। कौन सी तोप? गर्भ, गर्भ गुंजन। ये गर्भ गुंजन जो तोप है ये बूंदी के अंदर स्थित है, बूंदी दुर्ग के अंदर। किसके अंदर है? बूंदी दुर्ग के अंदर। अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं, मेवाड़ राज्य में महकमा खास की स्थापना की थी। मेवाड़ राज्य के अंदर महकमा खास की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? महाराणा शंभू सिंह, महाराणा अजीत सिंह, महाराणा सज्जन सिंह या महाराणा गंगा सिंह? मेवाड़ राज्य के अंदर महकमा खास की स्थापना महाराणा शंभू सिंह के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? महाराणा शंभू सिंह के द्वारा महकमा खास की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने चावंड को अपनी राजधानी कब बनाया? महाराणा प्रताप के द्वारा चावंड को अपनी राजधानी कब बनाया गया था? जो महाराणा प्रताप हैं चावंड को राजधानी जब उन्होंने हल्दी घाटी युद्ध के बाद चावंड को राजधानी बनाया था तो कब बनाया था? पंद्रह सौ छिहत्तर, पंद्रह सौ बयासी, पंद्रह सौ पचासी या फिर पंद्रह सौ अस्सी। तो कब बनाया था? पंद्रह सौ पिचासी के अंदर। कब बनाया था? पंद्रह सौ पिचासी के अंदर चावंड को राजधानी किसने बनाया? महाराणा प्रताप के अंदर। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि चावंड महाराणा प्रताप की राजधानी कितने वर्षों तक रही थी? तो चावंड बारह वर्षों तक। कितने वर्षों तक? बारह वर्षों तक महाराणा प्रताप की राजधानी रही थी।
अगला क्वेश्चन है, हमीर के किन दो मंत्रियों की गद्दारी से रणथंभौर का पतन त्वरित रूप से हो गया था? तो जो आपके हमीर हैं उसके दो गद्दार मंत्री कौन थे? रणवीर या रिपुदन, महेंद्रपाल, विग्रहपाल, मानवेंद्र महिपाल या रणमल रंतिपाल। तो रणमल और रंतिपाल जो हैं ये हमीर के दो, हमीर से इन्होंने गद्दारी की थी और अलाउद्दीन खिलजी से जाके मिल गए थे। कौन? रणमल और रंतिपाल। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी ने 1301 ईस्वी में जालोर को जीतकर उसका नया नाम क्या रखा था? सबसे पहले तो जालोर दुर्ग कब जीता था? 1311 के अंदर। अलाउद्दीन खिलजी ने जब जालोर का दुर्ग जीत लिया उसके बाद जालोर दुर्ग का नया नाम क्या रखा था? खिजराबाद, खैराबाद, जलालाबाद या मोमिनाबाद। तो क्या नाम रखा था? जालोर दुर्ग का नाम जलालाबाद कर दिया। क्या कर दिया? जालोर दुर्ग का नाम बदल के जलालाबाद कर दिया। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने 1311 के अंदर। अगला क्वेश्चन है, हकीम खां सूरी किसका प्रमुख सेनापति था? जो हकीम खां सूरी है ये अफगानी था। हकीम खां सूरी किस सेना का प्रमुख सेनापति था? शेरशाह सूरी, महाराणा प्रताप, महाराणा सांगा या राव मालदेव। जो से, जो आपके हमीर खां हकीम खां सूरी है वो महाराणा प्रताप की जो सेना है उसका प्रधान सेनापति था। कौन था? हकीम खां सूर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, सम्राट अकबर ने किस संत को फतेहपुर सीकरी में आमंत्रित किया था? यानी कि अकबर की किस संत से मुलाकात फतेहपुर सीकरी के अंदर हुई थी? हरिदास जी, दादू दयाल जी, रज्जब, नामदेव। तो किससे हुई थी? संत दादू से अकबर की मुलाकात फतेहपुर सीकरी के अंदर हुई थी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कर्नल जेम्स टॉड ने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा है? कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा गया था? हल्दी घाटी युद्ध, कुंभलगढ़ का युद्ध, दिवेर का युद्ध या फिर गोगुंदा का युद्ध। तो कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा मेवाड़ का मैराथन दिवेर के युद्ध को कहा गया था। किसे कहा गया? दिवेर के युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा गया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, राव बीका ने किस वर्ष बीकानेर नगर की स्थापना की थी? राव बीका के द्वारा किस वर्ष बीकानेर नगर की स्थापना की गई थी? चौदह सौ उनसाठ, चौदह सौ अट्ठासी, पंद्रह सौ उनचालीस या तेरह सौ अड़तीस। तो कब की गई थी? चौदह सौ अट्ठासी के अंदर। कब की गई थी? चौदह सौ अट्ठासी के अंदर राव बीका के द्वारा बीकानेर नगर की स्थापना की गई थी। अब आप बताइए वो दिवस कौन सा था जब बीका के द्वारा बीकानेर की स्थापना की गई थी? वो दिवस था अक्षय तृतीया। कौन सा दिवस था?
अक्षय तृतीया। अक्षय तृतीया यानी कि आखा तीज के दिन चौदह सौ अट्ठासी के अंदर राव बीका के द्वारा बीकानेर नगर की स्थापना की गई थी। अब चौदह सौ उनसाठ यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर मैं चौदह की जगह यहाँ पंद्रह लिख दूं, पंद्रह सौ उनसाठ के अंदर किसकी स्थापना हुई थी? चौदह के जो अल्लाह यहाँ पे मैं पंद्रह लिख दूं, यानी कि पंद्रह सौ उनसाठ के अंदर स्थापना हुई थी उदयपुर की। किसने की थी? उदय सिंह के द्वारा। पंद्रह सौ उनसाठ के अंदर धूनी नामक स्थान पे उदयपुर नगर की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, जोधपुर के जसवंत थड़ा का निर्मा निर्माता कौन था? जोधपुर के अंदर जो जसवंत थड़ा बना हुआ है, जिसे कि राजस्थान का ताजमहल कहा जाता है, इसका निर्माता पूछा है। बख्त सिंह, सरदार सिंह, उमेद सिंह या विजय सिंह। तो जोधपुर के अंदर निर्मित जसवंत थड़ा का जो निर्माण करवाया था वो करवाया था महाराजा सरदार सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? महाराजा सरदार सिंह के द्वारा अपने पिता जसवंत सिंह की स्मृति के अंदर जसवंत थड़ा का निर्माण करवाया गया था, जिसे क्या कहते हैं? राजस्थान का ताजमहल। क्या कहते हैं? राजस्थान का ताजमहल कहते हैं किसे? जसवंत थड़ा को। यह जोधपुर के अंदर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, मारवाड़ के उस शासक का नाम बताइए जिसने मुगल बादशाह जहांगीर द्वारा सोलह सौ इक्यासी ईस्वी में दल थम्बन की उपाधि दी गई थी। यानी कि जहांगीर ने किस शासक को 1621 के अंदर दल थम्बन की उपाधि प्रदान की थी? तो किसे की थी? गज सिंह को। महाराजा गज सिंह को दल थम्बन की उपाधि किसने प्रदान की थी? जहांगीर ने। अगला क्वेश्चन है, बीकानेर के अनूप सिंह को औरंगजेब ने किस उपाधि से सम्मानित किया था? जो बीकानेर के शासक थे अनूप सिंह, उन्हें औरंगजेब के द्वारा किस उपाधि से सम्मानित किया गया था? माही रखब, माही सराव, माही जहां या माही मरातव। तो माही मरातव या माही मरातिव इस उपाधि से अनूप सिंह को औरंगजेब के द्वारा सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, किस शासक को हशमत वाला राजा कहा गया है? इतिहास के अंदर हशमत वाला राजा किसे कहा गया है? राव चंद्रसेन, राव जोधा, राव मालदेव या राव सूर सिंह। इतिहास के अंदर हशमत वाला राजा राव मालदेव को कहा गया है। किसे कहा गया है? राव मालदेव को। राव मालदेव मारवाड़ के अंदर प्रथम पितृहंता माना जाता है। राव मालदेव के द्वारा अपने पिता राव गांगा की हत्या की गई थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, बारह कोटड़ी के नाम से कौन सा राज्य प्रसिद्ध था? बारह कोटड़ी के नाम से कौन सा राज्य प्रसिद्ध था? आमेर, भीनमाल, सिरोही या कोटा। तो जो आमेर रियासत या आमेर राज्य था वो बारह कोटड़ी के नाम से जाना जाता था, क्योंकि आमेर रियासत को बारह भागों के अंदर विभाजित किया गया था। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, हल्दी घाटी के युद्ध को किसने खमनोर का युद्ध कहा है? जो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था उसे खमनोर का युद्ध किसने कहा था? कर्नल टॉड, बदायूनी, अबुल फजल या गोपीनाथ शर्मा? हल्दी घाटी के युद्ध को जो खमनोर का युद्ध है वो अबुल फजल के द्वारा कहा गया था। अबुल फजल ने हल्दी घाटी के युद्ध को खमनोर का युद्ध कहा था। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था कमेंट के अंदर बताइए। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस देशी रियासत ने विलय पत्र पर सर्वप्रथम हस्ताक्षर किए थे? किस देशी रियासत के द्वारा विलय पत्र पर राजस्थान की ओर से सबसे पहले हस्ताक्षर किए गए थे? मेवाड़, बीकानेर, जोधपुर या कोटा? तो बीकानेर रियासत द्वारा, बीकानेर रियासत के द्वारा सर्वप्रथम विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए से किए गए थे। किस रियासत द्वारा? बीकानेर रियासत द्वारा। अगला क्वेश्चन है, हुरडा सम्मेलन किस वर्ष आयोजित हुआ था? जो हुरडा सम्मेलन है वो किस वर्ष आयोजित हुआ था? कब आयोजित हुआ था? सत्रह सौ चौंतीस के अंदर हुरडा सम्मेलन का आयोजन किया गया था। जो हुरडा नामक स्थान है ये कहाँ पर स्थित है? भीलवाड़ा के अंदर। कहाँ स्थित है? हुरडा नामक स्थान भीलवाड़ा जिले के अंदर स्थित है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, गिंगोली परबतसर, जो गिंगोली स्थान है वो कहाँ पर स्थित है? परबतसर के अंदर। गिंगोली का युद्ध कब हुआ था? अठारह सौ सात के अंदर गिंगोली परबतसर का युद्ध लड़ा गया था। किस किस के मध्य हुआ था? जयपुर कोटा के मध्य, कोटा उदयपुर, जयपुर जोधपुर या जयपुर और भरतपुर। तो जो गिंगोली का युद्ध हुआ था यह जयपुर और जोधपुर रियासत दोनों के मध्य हुआ था। किसके मध्य हुआ था? जयपुर और जोधपुर रियासत के मध्य ये युद्ध हुआ था। जो राजकुमारी कृष्णा कुमार कृष्णा कुमारी है उनको लेकर ये विवाद हुआ था जयपुर और जोधपुर के मध्य। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, डूंगरपुर राज्य में, डूंगरपुर राज्य से गुहिल राजवंश का संस्थापक कौन था? डूंगरपुर रियासत या डूंगरपुर राज्य से गुहिल वंश का संस्थापक कौन था? आसकरण, शीशमल, सामंत सिंह या उदय सिंह? तो डूंगरपुर राज्य के अंदर गुहिल वंश का संस्थापक उदय सिंह था। कौन था? उदय सिंह। अगला क्वेश्चन है, चौहान शासक जो कवि बांधव के रूप में जाना जाता था, कवि बांधव के रूप में किसे जाना जाता था? अर्णोराज, अजय राज, विग्रह राज चतुर्थ, पृथ्वीराज द्वितीय। तो किसे जाना जाता था कवि बांधव के रूप में? विग्रह राज चतुर्थ यानी कि भीषण देव को।
हम क्या कहते हैं? बीसल देव को विग्रह कवि बांधव के रूप में भी जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है, विषम घाटी पंचानन की संज्ञा मेवाड़ के किस शासक को दी गई थी? विषम घाटी पंचानन की संज्ञा मेवाड़ के किस शासक को दी गई थी? यहाँ मेवाड़ का पूछा है, रणथंभौर नहीं पूछा है। विषम घाटी पंचानन तो कौन हो जाएगा? राणा हमीर। राणा हमीर को विषम घाटी पंचानन कहा जाता था। राणा हमीर को इतिहास के अंदर किस उपनाम से जाना जाता था? विषम घाटी पंचानन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, राव जोधा ने किस वर्ष जोधपुर नगर की स्थापना की थी? राव जोधा के द्वारा किस वर्ष जोधपुर नगर की स्थापना की गई थी? 1526, पंद्रह सौ उनचालीस, चौदह सौ उनसाठ या फिर ग्यारह सौ तेरह के अंदर। तो कब की गई थी? चौदह सौ उनसाठ के अंदर राव जोधा के द्वारा जोधपुर नगर की स्थापना की गई थी। यहाँ पे पंद्रह सौ उनसठ पूछ ले, पंद्रह सौ उनसठ के अंदर उदयपुर की स्थापना, किसकी स्थापना? उदयपुर नगर की स्थापना पंद्रह सौ उनसठ के अंदर। अगला क्वेश्चन है, टोंक राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? जो टोंक राज्य यानी कि राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत कौन सी थी? टोंक। अब टोंक राज्य की स्थापना की किसके गई द्वारा, यानी कि टोंक राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? अमीर खान पिंडारी। अमीर खान पिंडारी के द्वारा टोंक रियासत की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, टोंक में सुनहरी कोठी का निर्माण कौन से नवाब के द्वारा करवाया गया था? यानी कि टोंक के अंदर सुनहरी कोठी इसका निर्माण कौन से नवाब के द्वारा करवाया गया था? वजीर खां, इब्राहिम खां, करीम खां या मोहम्मद शाह? तो सुनहरी कोठी का निर्माण इब्राहिम खां के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा? इब्राहिम खां के द्वारा टोंक के अंदर सुनहरी कोठी का निर्माण करवाया गया। अगला क्वेश्चन है, जोधपुर से प्राप्त गटियाला शिलालेख से प्रतिहार राज्य की जानकारी मिलती है। जोधपुर से गटियाला शिलालेख जो प्राप्त हुआ है उससे किस प्रतिहार शासक की जानकारी प्राप्त होती है? ककुक, रज्जिक, नागभट प्रथम या मिहिर भोज? तो किसकी जानकारी प्राप्त होती है? कक्कुक की जानकारी प्राप्त होती है गटियाला शिलालेख से। अगला क्वेश्चन, राणा कुंभा के शासनकाल में कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति को पूर्ण किया था, यानी कि जो कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति है उसको पूर्ण किसने किया था? रणछोड़ भट्ट, कवि महेश, कान्हे व्यास या मंडन के द्वारा? तो किसके द्वारा किया गया था? जो कवि महेश है उसके द्वारा कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति को पूर्ण किया गया था। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था।
महाराणा प्रताप सिंह का राज्याभिषेक कब हुआ था या कहाँ पे हुआ था? गोगुंदा, चावंड, कुंभलगढ़ या उदयपुर? तो महाराणा प्रताप का जो राज्याभिषेक हुआ था वो गोगुंदा के अंदर हुआ था। और महाराणा प्रताप ने चावंड को अपनी राजधानी कब बनाया था? पंद्रह सौ पिचासी के अंदर। कब बनाया था? पंद्रह सौ पिचासी के अंदर। बारह वर्षों तक ये राजधानी रही थी महाराणा प्रताप की। अगला क्वेश्चन है, महाराणा राज सिंह ने औरंगजेब के विरुद्ध किससे विवाह किया था? जो महाराणा राज सिंह है मेवाड़ के शासक, उन्होंने औरंगजेब के विरुद्ध किससे विवाह किया था? तो चारुमती से, जो किशनगढ़ की राजकुमारी थी, उससे विवाह किसने किया था? महाराणा राज सिंह के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, मराठों के आतंक से त्रस्त होकर राजपूताना के किस शासक ने आत्महत्या कर ली थी? जो मराठे हैं, जिनको लुटेरे माना जाता था, उनके आतंक से त्रस्त होकर राजपूताना के किस शासक ने आत्महत्या की थी? तो किसने की थी? सवाई ईश्वरी सिंह के द्वारा, जो कि जयपुर के शासक थे, उन्होंने मराठों के आतंक से परेशान होकर आत्महत्या कर ली थी। और ये आत्महत्या कहाँ पे की थी? सरगासुली पे। सरगासुली, सरगासुली जिसे इसरलाट भी कहा जाता है, इसका निर्माण भी ईश्वरी सिंह ने करवाया और यहाँ से ही कूद के आत्महत्या कर ली। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा शासक अभिनव भरताचार्य के नाम से प्रसिद्ध थे? निम्न में से कौन से शासक थे जो अभिनव भरताचार्य के नाम से प्रसिद्ध थे? तो कौन थे? महाराणा कुंभा या राणा कुंभा अभिनव भरताचार्य के नाम से प्रसिद्ध थे। इन्हें हाल गुरु, चाप गुरु आदि नामों से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है, राणा प्रताप के किस सौतेले भाई को अकबर ने जहाजपुरा की जागीर प्रदान की थी? तो कौन थे? जगमाल को जहाजपुरा की जागीर अकबर ने प्रदान की थी। और जगमाल कौन थे? महाराणा प्रताप की जो सौतेली माँ है रानी भटियाणी, उनके पुत्र थे। अगला क्वेश्चन है, जयपुर के कौन सा शासक कविताओं में अपना नाम उपनाम ब्रज नदी लिखते थे? यानी कि जयपुर के कौन से शासक ब्रज नदी उपनाम से कविताओं की रचना किया करते थे? तो कौन थे? सवाई प्रताप सिंह जो हैं, ये ब्रज नदी उपनाम से कविताओं की रचना करते थे। और सत्रह सौ निन्यानवे के अंदर इन्होंने किस महल का निर्माण करवाया था? हवा महल। जो हवा महल है इसका निर्माण किसने करवाया? सवाई प्रताप सिंह के द्वारा करवाया गया था। अगला क्वेश्चन है, अशोक परमार को ऊपर माल की जागीर किसके द्वारा प्रदान की गई थी? जो अशोक परमार है उसको ऊपर माल की जागीर किससे प्राप्त हुई थी? महाराणा कुंभा, सांगा, राव केशवदास, महाराणा शंभू सिंह। तो किसके द्वारा अशोक परमार को ऊपर माल की जागीर प्रदान की गई थी? तो राणा सांगा, जब आपके युद्ध हुआ था ये खानवा का खानवा का जब युद्ध हुआ था उसी दौरान अशोक परमार को ऊपरमाल की जागीर राणा सांगा ने प्रदान की थी। अगला क्वेश्चन है, किस राजपूत शासक को राजपूताना के कर्ण कहा जाता है? इससे दो क्वेश्चन बनते हैं। एक क्वेश्चन बनता है कलयुग का कर्ण, एक क्वेश्चन है आपके राजपूताना का कर्ण। तो राजपूताना के कर्ण किसे कहा जाता था? महाराणा रा, महाराजा राय सिंह, जो कि बीकानेर के शासक थे, उन्हें राजपूत का राजपूताने का कर्ण कहते थे। और कलयुग का कर्ण किसे कहते थे? राव लूणकर्ण को। लूणकर्ण को कलयुग का कर्ण कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, मुहणोत नैणसी किस राज्य का दीवान था? जो मुहणोत नैणसी है वो किस राज्य का दीवान था? तो जोधपुर राज्य का दीवान कौन था? मुहणोत नैणसी। और किस शासक के समय था? तो जसवंत सिंह। जसवंत सिंह के समय मुहणोत नैणसी जोधपुर राज्य का दीवान था। जोध मुहणोत नैणसी के द्वारा नैणसीरी ख्यात और मारवाड़ रा परगनानी विगत इस जो ग्रंथ है इन्होंने की रचना की गई थी। मारवाड़ रा परगनानी विगत इसकी रचना किसने की थी? मुहणोत नैणसी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, तुंगा का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? जो तुंगा का युद्ध है वह किस वर्ष लड़ा गया था? सत्रह सौ सतहत्तर, सत्रह सौ सत्तासी, सत्रह सौ उन्नबे या फिर सत्रह सौ नब्बे। जो तुंगा का युद्ध हुआ था ये सत्रह सौ सत्तासी के अंदर लड़ा गया था। कमेंट के अंदर मुझे यह बताइए ये तुंगा का युद्ध किस जिले के अंदर लड़ा गया था? कमेंट के अंदर मुझे बताइए। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में रूठी रानी के नाम से कौन सी रानी प्रसिद्ध हुई थी? तो रानी उमादे। जो उमादे हैं मालदेव की पत्नी, इनको इतिहास के अंदर रूठी रानी के नाम से जाना जाता था। इन्होंने अपना संपूर्ण जीवन बूंदी के तारागढ़ दुर्ग के अंदर व्यतीत किया था। जो जो आपके सॉरी अजमेर का तारागढ़ दुर्ग है उसके अंदर अपना संपूर्ण जीवन उमादे ने व्यतीत किया था। कहाँ पे? तारागढ़ दुर्ग अजमेर के अंदर। अगले क्वेश्चन की बात करें और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है ये, जेम्स टोड ने किसे राठौड़ों का यूलिसेज कहा है? राठौड़ों का यूलिसेज जेम्स टोड के द्वारा किसे कहा गया था? तो किसे कहा था? वीर दुर्गादास राठौड़ को, जिनकी आज जयंती है, उन्हें जेम्स टोड के द्वारा राठौड़ों का यूलिसेज कहा गया था, क्योंकि इन्होंने जो जोधपुर के युवराज थे उनकी रक्षा की थी और उनको औरंगजेब से बचाया था। चलिए आज तक आज के लिए यहाँ ही तक, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।